नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देखिए, हमारे देश में अलग अलग धर्म के लोग रहते हैं और अलग अलग तरीके से शॉपिंग करते हैं। कई बार धन के लेन देन भी करते हैं। अब हमारे यहाँ व्रत त्यौहार मनाए जाते हैं, तमाम तरह के उल्लास भरे पर्व आते हैं और खुशी भी हम व्यतीत करते हैं। लेकिन कई बार आपने देखा होगा, आप शॉप कीपर हैं या फिर आपके घर में ही कोई मांगने वाला आ जाता है या कभी किन्नर ही आ जाते हैं कभी कभी शॉप पे भी आ जाते हैं। अब ऐसे में एक छोटा सा प्रयोग आपका भाग्योदय कर सकता है। सिर्फ़ किन्नर या मांगने वालों लोगों के साथ ही नहीं, बल्कि आपके पास जो ग्राहक आते हैं, वो भी आपके लिए लक्ष्मी का ही सूचक होते हैं, क्योंकि वो आपको धन देते हैं और आपसे बदले में अपनी पसंद की चीज़ें लेकर जाते हैं। लेकिन यहाँ पर आज हम आपको एक छोटा सा जादुई प्रयोग बताएँगे। अगर आप ये छोटा सा प्रयोग करें तो जो आपके ग्राहक हैं वो न सिर्फ़ आपके यहाँ दोबारा आएँगे, बल्कि आपके बरकत को भी बढ़ा देंगे। तो जब आप के दुकान में कोई आते हैं, आपसे कोई सामान खरीदते हैं, जब वो जाने लगते हैं तो आप उनको, हो सकता है वो कार्ड से पेमेंट करें, आप उनको कार्ड तो वापस देंगे। कई बार होता है आप उन, आप वो पैसा आपको दे, आप उनको कुछ चेंज वापस करते हैं। तो जब आप वापस करते हैं या आपके दुकान पर ही कोई मांगने के लिए आ जाता है, तब आप क्या करेंगे? देखिए, जब आपसे कोई किन्नर आपके घर में, ऑफ़िस में या दुकान में आपसे पैसे मांगने आए या कोई मांगने वाला भी आए जो लाचार है या फिर आपके ग्राहक हैं जो आपके पास आपने उनको कुछ पैसे वापस किए या आप कुछ सामान उनको दे रहे हैं, तो उनको जब आप विदा करते हैं, जब वो आपसे सामान लेकर जाते हैं, तब उनको क्या बोलिएगा? और आइएगा। वैसे तो आप तमाम तरह के उपाय करते होंगे ग्राहक को आने के लिए, अपनी बिक्री को बढ़ाने के लिए। कभी आप जो नज़र टोटका है वो लगाते होंगे, कभी शुभ मंगल चिन्ह लगाते होंगे, लेकिन इस बार आप ये एक छोटा सा प्रयोग करके देखिएगा, आपके दुकान के जो बिक्री है वो बढ़ जाएगा, आपके घर में जो धन की बरकत है वो बढ़ जाएगी, क्योंकि ये बहुत खूबसूरत है। जब भी आप उनको सामान दे रहे हैं, वो वापस जाएँगे, उनको बोल दीजिए, एक बार बोलिए और आइएगा, फिर से आइएगा। और आपको शायद ये बहुत आम शब्द लगे, लेकिन जो आप फिर से उनको आने का निमंत्रण दे रहे हैं तो ये बरकत है। और ये शब्द आप ज़रूर बोलिए। शायद आपको लगे ये शब्द कैसे बोले, लेकिन आप बोलिए, क्योंकि ये दिल से अगर आप बोलते हैं तो ग्राहक फिर से आता है, ग्राहक को भी अच्छा फील होता है। आपके घर में अगर कोई किन्नर आते हैं उनको भी प्रेम से बोले, फिर आइएगा। कोई मेहमान आते हैं, बहुत सारे लोगों को मेहमान आना अटपटा लगता है, लेकिन एक बार अगर उनको बोल दें फिर से आइएगा, तो यकीन मानिए आपके जीवन में बरकत बढ़ जाती है। कौन जाने किसके भाग्य से कौन कमा रहा है।
अगर आप किसी को हेल्प करते हैं, दस रुपया ही हेल्प करते हैं, तो हो सकता है उस दस रुपये को पाने के लिए वो जो आपके पास आएगा, हो सकता है उसके भाग्य से आप हज़ार, दस हज़ार नहीं, लाखों करोड़ों कमा लें। तो ये चीज़ें होनी चाहिए। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव।